हमारे साथ रमेश जिगजिनगी साहब हैं, जो कर्नाटका के बीजापुर के संसद हैं और हाल ही में उन्होंने एक बयान दिया था, उसको पहले सुन लेते हैं।
ನಾವು ಕಂಡಿಲ್ಲ, ಯಾಕಂದ್ರೆ ನಮ್ಗೆ ಗೊತ್ತು.
आपण त्या नेत्यांना पाठिंबा देतो ज्यांचा मोठा दबदबा असतो, जे मोठ्या समाजातून येतात, जसे की लिंगायत, कधी गौडा, कधी सावकार, तर कधी पाटलांना पाठिंबा देतो. पण ते कधीच आपल्याला पाठिंबा देत नाही. दलित नेत्यांना पक्षात सर्वोच्च स्थानी पोहोचणं सोपं नसतं.
ये शब्द थे आपके जब बी वाई विजयेंद्रा को, येडियुरप्पा के बेटे विजयेंद्रा को राज्य के पार्टी अध्यक्ष बनाया गया। तो हमारा पहला सवाल ये है कि हर कोई जानता है कि आप पब्लिक में ज़्यादा बात नहीं करते हैं और जब बात करते हैं तो दिल से बात करते हैं, मतलब सीधे तरीके से बात करते हैं, लेकिन आपके बयान में बहुत सारा कड़वापन सुनने को मिला। क्या वजह क्या थी इसके लिए?
कुछ नहीं सर, देखो सत्तर बरस से जब भी प्राइम मिनिस्टर बनता है दिल्ली में दलित लोग हाथ, हाथ उठाते हैं। जिस जिस राज्य में वो जो लोग रहता है, जब भी मुख्यमंत्री बनता है वो बड़े समाज लोगों के लिए दलित लोग हाथ उठाते हैं। जब भी दलित होने का वक्त आता है कोई भी हाथ नहीं उठाते है। कितना ये सोचने का बात है, आप ही बोलो। 75 इयर्स हो गया कर्नाटक में एक दलित आदमी मुख्यमंत्री नहीं बना। आजू बाजू राज्य में, महाराष्ट्र में, आंध्रा में, तमिलनाडु में, सभी जगह में एक एक दलित मुख्यमंत्री हो गया। कर्नाटक का ये क्या है? हम तो बोलते हैं बसवण्णा का तत्व बोलते हैं कर्नाटक में, वो भी उत्तर कर्नाटक में बहुत प्रभावशाली था एट, एट हंड्रेड सेंचुरी में। फिर अभी भी वही बोलते हैं, लेकिन दलित का विषय आ गया तो ये बड़े समाज के लोग दिल क्यों नहीं बड़ा करते हैं, ये बहुत मुझे बुरा लगता है।
क्या आप पार्टी अध्यक्ष बनना चाहते थे?
नहीं सर, मैं कभी कभी यहाँ कर्नाटक में पार्टी अध्यक्ष बनाने के लिए कभी मैं नींद में भी नहीं सोचा। क्यों? हम जानते हैं क्योंकि दलित अगर दलित अगर अध्यक्ष हो गया तो बहुत कम लोग, बहुत लोग हमको सहकार नहीं देता है।
और BJP को कहा जाता है कि वो ब्राह्मण और बनिया पार्टी है।
ये, ये मैं नहीं मान, मैं, मैं नहीं मानता हूँ। सबका पार्टी है, सभी जा, जात लोग, जात पात का लोग है। कितनी इसमें माइनॉरिटी लोग भी है, क्रिश्चियन भी है, दलित भी है, बैकवर्ड क्लास भी है। मैं ऐसा नहीं सोचता हूँ ये सिर्फ ब्राह्मण और बनिया का पार्टी होगा, बहुत पहले होगा, वो भी एक जमाना था पीछे, वो ऐसे टाइम में होगा, अभी तो नहीं है। सभी जात का, जात पात का लोग ये बीजेपी में आए।
क्या आपको कभी ऐसा लगा कि आप जब राज जनता पार्टी से चुने गए थे चालीस साल पहले और आप रामकृष्ण हेगड़े के साथ काम करना शुरू किए, तो क्या रामकृष्ण हेगड़े जी आपको ज़्यादा इज्जत देते थे और क्या आपको ज़्यादा कंसल्ट करते थे?
साहब जी, वो ज़माना वो अलग था, ऐसे लीडर कहीं भी नहीं देखा मैंने, हेगड़े साहब का और पटेल के जैसे लोगों को मैं कभी भी नहीं देखा, अभी भी नहीं देख रहा हूँ। कितना बड़े, कितना बड़े नेते लोग था, किस चार छोटे छोटे चीज़ों को भी, मैं छोटा बच्चा था फिर भी वो लोग मुझे पूछता था, रमेश ये कैसा करना। आज इतना मैं सत्तर बरस हो गया, मुझे कोई भी पूछा मुझे लीडर ये करना क्या नहीं करना, वो अलग आदमी था, उसका विचार अलग था, वेरी उसका भावना बहुत बड़ा था।
तो आपके, आपकी क्या राय है ब्राह्मणिज्म के बारे में?
अरे बहुत, मेरा तो इज्जत है ब्राह्मण लोगों के बाद, लेकिन ब्राह्मणिज्म बोलते हैं ना, वो थोड़ा, वो थोड़ा मुझे भी थोड़ा ठीक नहीं लगता है।
क्या ठीक नहीं लगता है?
ये वो, वो लोग आ, ये तो क्या क्या कुछ कुछ करते रहते हैं।
एक बात बताइए, अब 2014 के लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी को करीब 12% वोट मिलता था और 2014 में 22% मिला और फिर 2019 में दो हज़ार, तैंतीस परसेंट वोट मिला।
जा यस,
मगर जो 2019 का चुनाव था उस समय तक बहुत सारे दलितों पर की हत्या हुई हुई थी, उनको मारा पीटा गया बहुत बुरी तरीके से, रोहित वेमुला का की खुदकुशी हो गई थी, S C S T act में अमेंडमेंट भी आ गए थे, बहुत सारे ऐसे विषय थे। क्या दलित लीडरों को ऐसा लगता है कि राजनीतिक तरीके से उन्हें उतना इम्पोर्टेंस नहीं दिया जा रहा है, उनको उनका उनको एक तरीके से इज्जत नहीं दी, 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 दी जा रही है?
वो तो सच है। अभी भी देखो जी, ये जात पात का पूरा तो ख़त्म नहीं हो गया ये देश में, अभी तक है, अभी भी है। दलित, अपर कास्ट, ये तो डिफरेंस डिफरेंट करते रहते हैं लोग, लेकिन कम तो नहीं हो गया। फिर भी ये मजबूरी से वोट डाल, डालते हैं, मजबूरी दलित लोगों का, बैकवर्ड लोगों का, ये मजबूरी से ये वोट डालते हैं, नहीं तो उसका वो उसको क्या बोलते हैं, Because of his personal progressive life के लिए एक एक पार्टी को चुन के उनके पीछे चले जाते हैं। जो तो लोग इज्जत देते हैं क्या नहीं देते, ज़्यादा नहीं सोचते, ये मुझे ऐसे लग रहे।
जब आप एमएलए थे उस समय आपको कुछ मंदिर को को बुलाया गया था और वहाँ आपको मंदिर के अंदर जाने के लिए छोड़ा नहीं था, तो उसके बाद से आप मंदिर जाना ही बंद कर दिया, क्या ये सही बात है?
जब भी मैंने 83 में मंत्री हो गया, वो भी home minister, home minister of Karnataka, मैं मंत्री बन गया। लोग आए हमारा गांव के, हमारा तालुक के, हमारा ज़िले के लोग आया, साहब देखो हमारा गांव आ जाओ, बहुत बड़ा मंदिर का जातरा है, तो you should participate in जातरा बोला। मैंने बोला ठीक है पटेल साहब, मैं आता हूँ। ठीक वो वक्त पे मैं चले गया, मेरे साथ डीसी और एसपी साहब भी थे। मैं वो लोग गांव गया, more than thirty forty thousand people था वो दिन, उतना बड़ा जातर था, बहुत मुझे भी खुशी हो गया, इतना लोग जम गया, वो तो होता है, इधर से नेचुरल, बहुत खुशी हो गया। जब भी हम मठ के तरह, मंदिर के तरह सभी लोग मुड़ के जा रहा था, सभी लोग अंदर गया, मैं राइट लेग ऊपर लेके रखने वाला था अंदर, पीछे एक स्वामी जी, ये इनको क्यों अंदर लेके जाता है बोला। मुझे अरे बाप रे, मेरा खान में एक शीश शीश भर गया, कुछ भी नहीं दिखाने को तैयार नहीं हो गया, काया पाँव उठा के फिर वापस निकल के रखा। अरे बाप रे, मुझे मन में तभी याद आ गया मेरा माँ का, बीस तो twenty four twenty five years back मेरा माँ ने बोला था, तुम हम लोग अंदर मंदिर में गए तो हमको पाप लगते हैं बोला था, ये आदमी देखो ऐसा बोल दिया हमको, ठीक हो गया, अंदर जाता तो मुझे पाप लगता था, मैं बाहरी हूँ करके ऐसे लगा मुझे। वो दिन से मैं अंदर जाने के, क्योंकि जिस दिन तक समाज का मन विशाल ते विशाल बढ़ता नहीं, विशाल होता नहीं, तब तक ये रिजर्वेशन देश में भी चाहिए।
जब थोड़े मंदिरों की बात कर रहे हैं तो हमारे राष्ट्रपति मुर्मू ने जगन्नाथ मंदिर गए थे दिल्ली में, मगर अंदर नहीं गए, पूजा बाहर से ही किया। तो आप आप क्या समझते हैं?
मेरे जैसे मन में, अम्मा का मन में भी ऐसे आए होंगे, उसके लिए वो भी दूर से भगवान को नमस्ते किया, बस मुझे लगता है वैसा।
कुछ महीनों पहले, महीनों से बीजेपी और आरएसएस एक अभियान चला रहे हैं कि मंदिरों का जो कंट्रोल है वो सरकार के हाथों में नहीं रहना चाहिए, वो सरकार वहाँ से निकल जाना चाहिए, मतलब उसके कंट्रोल निकाल देना चाहिए। तो आपकी क्या राय है इसके मामले में?
देखो, इसका राय, इसका बारे में मैं कुछ नहीं बोल सकता हूँ।
नहीं बोल सकता हूँ।
क्यों?
नहीं, वैसा लगता है वो तो बोलना ठीक नहीं है।
कंट्रोल, सरकार के कंट्रोल में रहना चाहिए कि नहीं रहना चाहिए?
रहना चाहिए,
हाँ, मंदिर कंट्रोल रहना चाहिए, मुजराई डिपार्टमेंट रहना चाहिए।
रहना चाहिए, यस यस रहना चाहिए।
तेलंगाना के चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि आश्वासन दिया है कि मादिगा, मादिगा समुदाय को आश्वासन दिया है कि इंटरनल रिजर्वेशन में मादिगा को ज़्यादा रिप्रेजेंटेशन दिया जाएगा।
यस यस यस
तो आपकी इसके बारे में क्या राय है?
या internal reservation is most important, specially in the Karnataka, specially in Karnataka.
नहीं, देश में बोल रहा हूँ मैं।
देश देश में आना चाहिए ना, ये आना चाहिए।
तो क्या Caste Census की ज़रूरत है इस देश में?
देखो जी, तो वो बिहार का बात अलग है, इधर का बात अलग है अभी, क्योंकि ये जो लोग ये स्टडी करके लेके आया उसमें बहुत प्रॉब्लम्स है। इधर कर्नाटक में अभी करने का इतना अच्छा नहीं है वो, मुझे ऐसा लगता है।